प्रिय किसान भाई नमस्कार। EICHER ट्रैक्टर लेने के लिए आपको धन्यवाद। EICHER परिवार आपका स्वागत।
Electrical function, digital ओवरमीटर और आरपीएम मीटर, ये इंजन के चलने के घंटों को काउंट करता है। साथ में ये मीटर इंजन के आरपीएम को दर्शाता है और पूरे किए गए घंटों को रिकॉर्ड भी करता है और ये घड़ी की तरह है तथा टाइम भी बताता है। फ्यूल गेज, ईंधन गेज, फ्यूल गेज या ईंधन गेज, ये दिखाता है कि फ्यूल टैंक में फ्यूल का लेवल क्या है। फ्यूल टैंक के अंदर जैसे जैसे डीजल की मात्रा घटती जाती है वैसे वैसे ये सुई रेड पोर्शन की तरफ आ जाती है, तो इसका मतलब है कि डीजल फ्यूल टैंक में समाप्त हो रहा है। टेम्परेचर गेज, ये गेज इंजन का तापमान दर्शाता है। इसमें दो जोन बने हुए हैं, एक रेड जोन और एक ग्रीन जोन। अगर इसकी सुई ग्रीन जोन में है तो इसका मतलब है हमारा इंजन ठंडा है, और अगर ये सुई ट्रैक्टर चलाते समय रेड जोन की तरफ आती है मतलब हमारा इंजन गर्म हो गया है और हमें अपने ट्रैक्टर के इंजन को 5 मिनट लो आइडल आरपीएम में छोड़कर ही बंद करना चाहिए और फिर ज़रूरत के अनुसार हमारी सर्विस टीम से संपर्क करना चाहिए। ऑयल प्रेशर गेज, ये इंजन में तेल के प्रेशर को दिखाता है। जब स्टार्टिंग की की को क्लॉकवाइज घड़ी की दिशा में घुमाया जाता है तो ये ऑयल प्रेशर गेज की लाइट थोड़ी देर के लिए ब्लिंक करती है और ये तुरंत इंजन स्टार्ट होने पर बंद भी हो जाती है। Battery charging indicator, volt meter, ये बैटरी चार्जिंग या डिस्चार्जिंग दिखाता है। जब इंजन स्टार्ट किया जाता है तब ये सुई हमेशा ग्रीन जोन में होनी चाहिए, जो कि बैटरी चार्जिंग का संकेत देती है। स्टार्टिंग की को घड़ी की सुई की दिशा में घुमाने पर बैटरी इंडिकेटर की लाइट जल उठेगी और इंजन स्टार्ट होते ही ये ऑफ हो जाएगी। अगर क्लस्टर पर बैटरी इंडिकेटर लगातार ब्लिंक करना शुरू करता है तो मतलब बैटरी को चार्ज करने की ज़रूरत है। स्टार्टिंग स्विच, ये स्टार्टिंग की के द्वारा चलता है। इसके तीन पोजीशन होती है। पहली ऑफ, इस स्थिति में की डाली और निकाली जा सकती है लेकिन इलेक्ट्रिकल सिस्टम बंद रहेगा। दूसरी ऑन, की डालने के बाद उसे घड़ी की दिशा में घुमाएं, जो अगली स्थिति ऑन है। इस स्थिति में इलेक्ट्रिकल सिस्टम चालू हो जाएगा।
तीसरी, स्टार्ट। स्टार्टिंग की को ऑन की स्थिति के थोड़ा सा और आगे क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाने पर इंजन स्टार्ट हो जाता है। इंजन स्टार्ट होते ही स्टार्टिंग की को छोड़ दें। चाबी पर हाथों का दबाव हटते ही इंजन स्टार्ट होने के बाद चाबी स्वयं वापस ऑन की स्थिति में आ जाती है। लाइटिंग स्विच, इसका उपयोग ट्रैक्टर की हेडलाइट को चालू या बंद करने के लिए किया जाता है। इस स्विच में चार पोजीशन होती है। पहली, ऑफ पोजीशन। दिन के समय जब ट्रैक्टर चल रहा हो, इस स्विच को ऑफ स्थिति में रखना चाहिए। दूसरी, पार्किंग पोजीशन। पार्किंग लाइट को चालू करने के लिए स्विच को इस स्थिति में रखें। तीसरी, हाई बीम। रात्रि के समय हाई बीम प्राप्त करने के लिए स्विच को इस स्थिति में रखें। Green light on cluster. चौथी, लो बीम। रात्रि के समय लो बीम प्राप्त करने के लिए स्विच को इस स्थिति में रखें। Blue light on cluster. Turn signal lamp switch button, इसको ऑपरेट करने से इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पर टर्न सिग्नल लैम्प हरे रंग में जलता या ब्लिंक करता है। ये टर्निंग इंडिकेटर के लाइट का स्विच है। ट्रैक्टर को बाएँ या दाएँ मोड़ते समय इस स्विच का प्रयोग किया जाता है। ये आगे पीछे आ रहे दूसरे वाहनों के ड्राइवर को टर्निंग का संकेत देता है। नारंगी रंग की टर्निंग लाइट दोनों मडगार्ड पर आगे और पीछे की तरफ लगी होती है। यदि टर्निंग स्विच को ट्रैक्टर मोड़ने की तरफ दाएँ या बाएँ कर दें तो उस साइड के मडगार्ड पर आगे और पीछे की लाइट जलने या ब्लिंक करने लगती है। इमरजेंसी या आपात स्थिति में जब ट्रैक्टर रास्ते के बीच में कहीं रुक जाता है, उस समय फ्रंट और रियर इंडिकेटर लैम्प को ऑपरेट करने के लिए इस हजार्ड बटन का उपयोग किया जाता है। ये आने जाने वाले दूसरे वाहनों के लिए संकेत देता है। 557 551 super plus instrument cluster. अब हम अपने 557 के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के बारे में समझते हैं। इसमें फ्यूल गेज और टेम्परेचर गेज को बार के रूप में दर्शाया गया है। ये बार्स फ्यूल टैंक में डीजल की क्वांटिटी एंड से फुल की ओर दर्शाते हैं। जब फ्यूल गेज में बार की संख्या कम हो जाती है तो ये बार ब्लिंक करना स्टार्ट हो जाता है, मतलब टैंक में डीजल खत्म होने वाला है या हो रहा है।
इसी तरह टेम्परेचर गेज में भी बार वाले इंडिकेटर इंजन के टेम्परेचर को लो सी कूल से हाई एच तक दर्शाते हैं। जब ट्रैक्टर स्टार्ट हो जाता है तो ये बार्स इंजन का टेम्परेचर बताने लगता है। अगर ये टेम्परेचर बार सबसे लास्ट में सीधे हाथ की ओर हाई की तरफ चला जाता है, मतलब इंजन का टेम्परेचर ज़्यादा हो गया है। उस टाइम ये बार ब्लिंक करने लगता है और अब हमें इंजन को लो आइडल आरपीएम पर लाकर पाँच मिनट बाद बंद करना चाहिए। और अगर ये हाई टेम्परेचर लगातार बनी रहती है तो तुरंत अपने नज़दीकी आइशर सर्विस पर जाकर संपर्क करें। ट्रिप मीटर। ट्रिप मीटर का उपयोग ट्रैक्टर द्वारा किए गए किसी विशिष्ट कार्य के दौरान लगने वाले समय को घंटे में रिकॉर्ड करने के लिए किया जाता है। ड्राइवर ने ट्रैक्टर कितने घंटे चलाया है और इसके अनुसार वो अपनी अगली योजना बनाने में भी इस ट्रिप मीटर का उपयोग कर सकता है। इसका इस्तेमाल करने के लिए हम पहले इसके ट्रिप स्विच को पाँच सेकंड के लिए दबाकर ज़ीरो कर देते हैं। उसके बाद हम इसको छोड़ देते हैं। ट्रिप मीटर का उपयोग घंटे के रिकॉर्ड मतलब कितने घंटे ट्रैक्टर चला है या छोटी दूरी के लिए ये कितनी दूरी के लिए चला है, इसका रिकॉर्ड करने के लिए किया जा सकता है। डीयू सर्विस रिमाइंडर इंडिकेटर। जब ये इंडिकेटर लगातार ऑन ब्लिंक करना स्टार्ट हो जाए तो इसका मतलब है कि ट्रैक्टर की सर्विस का समय आ गया है और आपको शीघ्र सर्विस करवानी है। ये हर रिकमेंडेड सर्विस के 10 घंटे पहले से ऑटोमेटिक ऑन हो जाता है और सर्विस के 10 घंटे बाद तक ऑन रहता है। मतलब अगर आपकी सर्विस 50 घंटे पर होनी है तो ये इंडिकेटर कुल 40 घंटे चलने के बाद से ऑन हो जाएगा और जब कुल 60 घंटे चल जाएगा तो ऑटोमेटिक बंद या ऑफ हो जाएगा। ये कॉम्बिनेशन स्विच है। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट हो रहा है, कॉम्बिनेशन स्विच में हेडलाइट, टर्न सिग्नल लाइट्स और हॉर्न स्विच शामिल है। इसकी नॉब स्थिति के अनुसार ये काम करता है। हेडलाइट स्विच, इस स्विच का इस्तेमाल तभी किया जा सकता है जब चाबी स्टार्टिंग की ऑन की स्थिति में हो। स्टार्टिंग की ऑन की स्थिति में आने पर इंस्ट्रूमेंट पैनल की सारी बत्तियाँ और हेडलाइट्स ऑन हो जाती हैं। फिर हम इस कॉम्बिनेशन स्विच पर लगे नॉब के द्वारा पोजीशन सेलेक्ट करके हेडलाइट्स की हाई या लो बीम का चुनाव कर सकते हैं। साथ ही साथ इसी कॉम्बिनेशन स्विच पर टर्निंग इंडिकेटर का भी नॉब दिया हुआ है। जब हमें ट्रैक्टर को कहीं मोड़ना हो तो इस टर्निंग इंडिकेटर का उपयोग किया जाता है। जब टर्निंग इंडिकेटर का उपयोग करते हैं तो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पर भी लेफ्ट या राइट का इंडिकेटर ब्लिंक करने लगता है। इस कॉम्बिनेशन स्विच में ही हॉर्न भी दिया हुआ है।
EICHER का विशाल एवं विस्तृत सर्विस नेटवर्क देश के कोने-कोने में फैला हुआ है।